हमने बहुत से लोगों की इंस्टा हाइलाइट्स कुछ ऐसी देखी हैं कोई कह रहा है हफते में आप एक लाग कमा सकते हैं कोई कह रहा है पाँच लाग कमा सकते हैं कोई कहता है क्या आप चाफिल करके पैसे कमाओ कोई कहता है म्यूजिक सुन के पैसे कमाओ लोग जोडो पैसे कमाओ और इन सारी चीज़ों में 10th 12th के बच्चे और innocent लोग फश जाते हैं क्योंकि lack of awareness है और technology का excess है deadly combination lack of awareness के वज़े से 12th के बाद हम लोगों ने भी चीज़े try करी थी और एक ही चीज़ सीखी थी there is nothing like quick and easy money and if somehow you are getting easy money और easy success it might not last long इस किताब में एक beautiful story है let me share एक दिन एक bull और एक peasant यानि एक छोटी bird मैदान में थे बुल घास का रहा था और bird उसकी body के ticks तो bird field के एक पेड को देखते हुए कहती है कि यार एक time था जब मैं इस पेड की top branch पे बैठा करती थी पर अब मेरे पंको में ताकत ही नहीं है थोड़ा सवी नहीं उड़ पाती तो bull कहता है just eat a little bit of my shit और तुम देखना दो हफतों में सबसे उपर पहुँच जाओगी वहाँ पर bird कहती है क्या बखवास है ये ट्राय करके देख लो तो वो bird bull का shit खा लेती है और दो हफतों में वो सबसे उपर पहुच भी जाती है वहाँ पे बैठ कर bird scenery को enjoy कर ही रही होती है कि एक farmer उस मोटी सी चिडिया को देख लेता है farmer अपनी shotgun निकालता है और so moral of the story bullshit may get you to the top but it never lets you stay there